किसानों की फसलों के हुए नुकसान के मुआवजे को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने bjpjjp गठबंधन सरकार की कार्यप्रणाली पर सवाल उठाए। हुड्डा ने सरकार को अंधी और बहरी तक बता डाला। वहीं उन्होंने दिल्ली में होने वाली महंगाई के खिलाफ हल्ला बोल रैली की तैयारियों को लेकर जानकारी दी। उन्होंने दावा किया कि 28 अगस्त को होने वाली हल्ला बोल रैली में हरियाणा की जबरदस्त भागीदारी होगी। वहीं उन्होंने पंचायत चुनाव में पिछड़े वर्ग को आरक्षण देने की मांग की है। कांग्रेस क्यों सरकार की कार्यप्रणाली पर सवाल उठा रही है, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने पूर्व मुख्यमंत्री और विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा से।
कांग्रेस 28 अगस्त को दिल्ली के रामलीला मैदान में हल्ला बोल रैली करेगी। कांग्रेस की रैली को लेकर क्या तैयारियां हैं, इस मेरे साथ हैं पूर्व मुख्यमंत्री एवं विपक्ष के नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा। इनसे जानते हैं कि रैली की क्या तैयारियां हैं।
देखिए, दिल्ली में रैली है, महंगाई का हर आदमी महंगाई से परेशान है, तो कांग्रेस पार्टी कर रही है। और जब दिल्ली में रैली होती है तो सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेशन हरियाणा की रहती है, तो पूरे काफ़ी बड़ी पार्टिसिपेशन हरियाणा की रहेगी। तैयारी है पूरी।
हुड्डा साहब, आपने कार्यकर्ता को भी कोई निर्देश दिए हैं क्या?
आज शाम को हमारी मीटिंग है दिल्ली में, उसमें फाइनल प्रोग्राम होगा, उसके बाद दिल्ली मीटिंग बुलाएंगे, फिर सबको उसके हिसाब से तैयारी करेंगे।
हुड्डा साहब, आप किसानों की आवाज़ उठाते रहे हैं, अभी बरसात में किसानों की फसलों का नुकसान हुआ है, इसके लिए आपने सरकार से कोई मांग की है या कोई पत्र लिखा हो?
कई दफ़ा कर चुके हुए, पर ये सरकार तो अंधी भी हो रही है और बहरी भी हो रही है, इनको दिख नहीं रहा है। इतना भारी नुकसान हुआ है, लोग कह रहे हैं हमारी गिरदावरी कराओ, दो दो साल का कंपनसेशन नहीं मिला। पहले माधमपुर में बैठे रहे वो लोग, वहाँ पर बाल बाल संबंध में, अब उनको आश्वासन दिया, अब पलट गए और फिर हिसार में आके बैठ गए वो। तो ये जो है सरकार जो है जो जनहित के कोई ऐसा कदम नहीं उठाती है जो जन लोगों को राहत मिले।
हुड्डा साहब, पंचायत चुनाव को लेकर भी कल बैठक में चर्चा हुई है। पंचायत चुनाव को लेकर कार्यकर्ताओं को क्या निर्देश दिए हैं और विधायकों से क्या बातचीत हुई है?
विधायकों का और हमारे अध्यक्ष भी थे, सबका यही था कि पंचायत के चुनाव हम सिंबल पर नहीं लड़ेंगे। बाकी पंचायत के ऑलरेडी ये था कि पंचायत के चुनाव में बैकवर्ड क्लासेस की रिजर्वेशन मिलनी चाहिए, जो कि सरकार नहीं दे रही है। बैकवर्ड क्लास की बाकायदा रिजर्वेशन दें और दो साल तक, दो साल से ज़्यादा पंचायत के चुनाव नहीं कराए, उससे बड़ा भारी गांव का नुकसान हुआ क्योंकि वहाँ के जनप्रतिनिधि थे ही नहीं, तो अफसरों की मनमानी चल रही थी, भ्रष्टाचार सीमा चरम सीमा पर था।
ये थे मेरे साथ पूर्व मुख्यमंत्री एवं विपक्ष के नेता भूपिंदर सिंह हुड्डा। इन्होंने बताया कि दिल्ली में 28 अगस्त को रैली होगी और हरियाणा की उसमें जबरदस्त भागीदारी होगी। अनिल कुमार, TOTAL NEWS, चंडीगढ़।